So welcome back everyone, मैं आदित्य गुप्ता फ्रॉम एनआईटी जमशेदपुर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल TBIT पर। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है atomic mass and molecular mass. शुरू करने से पहले रिवाइज कर लेते हैं कि हमने इस चैप्टर में अब तक क्या-क्या कवर कर लिया। हमने पढ़ लिया Atoms क्या होते हैं, Molecules क्या होते हैं, लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन। उसके बाद हमने डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी देखी, साइज ऑफ एटम देखा, सिंबल्स ऑफ Atoms देखे, आयंस पढ़े और उस आयंस से फॉर्मूला बनाना सीखा आयनिक कंपाउंड्स का। तो दोस्तों, अगर आपने इनमें से एक भी लेक्चर मिस किया हो तो सबसे पहले आप उसको देखिए, उसके बाद इस लेक्चर को देखिए। तो चलिए समझते हैं atomic mass of an element होता क्या है। Actual mass of atoms of the elements are very very small, क्योंकि हमने पहले ही पता है कि Atoms का साइज बहुत ज़्यादा छोटा होता है, एकदम छोटा। और उसके बाद ये मन में अपने आप आ जाता है कि जब साइज इतना छोटा है तो उसका मास भी बहुत ज़्यादा छोटा होगा। तो फॉर एग्जाम्पल, जो हाइड्रोजन है, जो सबसे छोटा एटम होता है किसी भी एलिमेंट का, उसका जो मास है वन पॉइंट सिक्स सेवन, उसका जो मास है one point six seven three into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम्स, या फिर zero point zero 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 इतने सारे zero one six seven three grams होता है। तो आप देख सकते हैं, अगर आपसे कोई पूछे कि हाइड्रोजन का मास कितना होता है और आप उसको इतना zero one six seven three gram बोलें, कितना अनकन्वीनियंट होगा, कितना दिक्कत होगा आपको हर बार, कितना मुश्किल होगा और याद करने में कितनी परेशानी होगी। तो इसी दिक्कत और इसी परेशानी से ऊपर आने के लिए हमने नए यूनिट्स को डिफाइन किया, नए तरीके को डिफाइन किया। तो चलिए वो समझते हैं। जो एटॉमिक मास की प्रेजेंट डेफिनेशन है उसको समझने के लिए हमें सबसे पहले कार्बन 12 एटम का मीनिंग पता होना चाहिए। तो देखिए, carbon 12 atom is that atom of carbon which has 6 protons and 6 neutrons in its nucleus so that its mass number is 12। ये पैराग्राफ ये समझा रहा है कि जो हमारा कार्बन एटम होता है उसके न्यूक्लियस में 6 प्रोटॉन होंगे और 6 न्यूट्रॉन होंगे। अब आपकी एक नई जानने वाली बात यहाँ पर यह है कि जो हमारा मास नंबर होता है वो होता है number of protons plus number of neutrons. तो यहाँ पर जो कार्बन है उसका जो मास नंबर है वो 12 हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर 6 प्रोटॉन और 6 न्यूट्रॉन्स हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ ये जो 12 लिखा है इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो मैं बताना चाहूँगा, कार्बन जो है वो डिफरेंट फॉर्म्स में पाया जाता है, कार्बन 12, कार्बन 13 और कार्बन 14। ये सब इसके आइसोटोप्स होते हैं। आइसोटोप्स अगर आपको नया टर्म लग रहा हो तो आइसोटोप होते क्या हैं? जिनका एटॉमिक नंबर तो सेम हो पर मास नंबर डिफरेंट हो, यानी कि यहाँ पर जैसे 12, 13 और 14, और इनका अलग-अलग समय पे अलग जगह पर अलग इस्तेमाल हो। फॉर एग्जाम्पल, जो हमारा कार्बन 14 है ये एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है और ये कार्बन डेटिंग में यूज होता है। इससे क्या करते हैं पूरा। यहाँ पर एक और क्वेश्चन कंपटीशन के लिए बन सकता है कि कौन सा कार्बन रेडियो एक्टिव डीके में यूज होता है या फिर कार्बन डेटिंग में यूज होता है, तो उसका आंसर होगा कार्बन 14। इसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। Carbon 12 atom has been assigned an atomic mass of exactly 12 atomic mass unit. इसका मतलब जो हमारा कार्बन 12 है उसका जो मास असाइन किया गया है वो है 12 AMU atomic mass unit, जिसको कि हम 12 यू भी लिख सकते हैं। ज़्यादातर आप बुक्स में इस यू को ही लिखा हुआ देखेंगे क्योंकि ये नया टर्म है, मॉडर्न टर्म है और ये ज़्यादा कन्वीनियंट है AMU लिखने से। तो जो एटॉमिक मास यूनिट है वो exactly one by twelfth the mass of carbon 12 atom होती है, यानी कि जो वन यू है वो one by twelfth the mass of carbon 12 atom होता है। तो चलिए समझते हैं कि ये आया कहाँ से। तो लास्ट स्लाइड में जो हमने पढ़ा कार्बन 12 था, उसकी जो एटॉमिक मास यूनिट थी वो बताई गई 12 AMU होता है या फिर 12 यू होता है। इसका मतलब जो एक यूनिट हो जाएगा वो हो जाएगा one by twelve mass of carbon 12। तो यो, तो ये यहाँ से जो है इसको डिफाइन किया गया और बोला गया कि वन यू जो है वो one by twelfth the mass of carbon 12 atom होगा। सो वन एटॉमिक मास यूनिट, जिसे वन यू भी कहते हैं, is defined as exactly one twelfth the mass of an atom of carbon 12. The atomic masses of all other elements are determined by comparing the mass of that atom with the mass of carbon 12 atom. तो ये पैराग्राफ ये समझा रहा है कि जितने भी और सारे एलिमेंट्स हैं उनके जो एटम्स हैं उसका मास डिटरमाइन कैसे करते हैं। उसका मास जो है कार्बन 12 के एटम से कंपेयर करके डिटरमाइन किया जाता है। तो the present standard of the atomic masses is carbon 12 atom which has been assigned an atomic mass of exactly 12 unit. तो अब तक ये अच्छे से आपको याद हो गया होगा कि जो कार्बन 12 है उसी को ही 12 यू जो है असाइन किया गया है, 12 एटॉमिक यूनिट। कार्बन 12 के अलावा जितने भी एलिमेंट्स बचे उनके एटॉमिक मास यूनिट जो हैं कार्बन 12 से कंपेयर करके पता किए गए। तो चलिए कुछ कॉमन एग्जाम्पल्स को हम देखते हैं।
फॉर एग्जाम्पल जो हाइड्रोजन है उसका एटॉमिक मास यूनिट वन यू होता है। जो कार्बन है, जो हाइड्रोजन है उसका एटॉमिक मास यूनिट वन यू होता है। कार्बन का ट्वेल्व यू, नाइट्रोजन का फोर्टीन यू, ऑक्सीजन का सिक्सटीन यू, सोडियम का ट्वेंटी थ्री यू, मैग्नीशियम का ट्वेंटी फोर यू, एल्यूमिनियम का ट्वेंटी सेवन यू. अब जो हमारे स्टार्टिंग के एटॉमिक नंबर थर्टी तक एलिमेंट्स होते हैं उनमें कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज पाई गई हैं। हमने ये पाया है कि जो एलिमेंट्स के एटॉमिक जो एलिमेंट्स के एटॉमिक मास होते हैं वो एलिमेंट्स के एटॉमिक नंबर के जस्ट डबल या उसके आसपास होते हैं। फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है वन, कार्बन का सिक्स, नाइट्रोजन का सेवन, ऑक्सीजन का एट, सोडियम का इलेवन, मैग्नीशियम का ट्वेल्व, एल्यूमिनियम का थर्टीन। तो कॉमन पैटर्न ये पाया गया कि जो एटॉमिक मासेस हैं वो, वो एटॉमिक नंबर के या तो जस्ट डबल हैं या उसके नज़दीक हैं। फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोजन का तो वन ही है, कार्बन का देखिए सिक्स इंटू टू ट्वेल्व है, नाइट्रोजन का सेवन इंटू टू फोर्टीन है, इसी तरह ऑक्सीजन का एट इंटू टू सिक्सटीन है, सोडियम का देखिए सोडियम का डबल eleven into two twenty two होता है और उसी के आसपास हम देख रहे हैं ट्वेंटी थ्री होता है एग्जैक्टली सोडियम का एटॉमिक मास। इसी तरह मैग्नीशियम का ट्वेल्व इंटू टू ट्वेंटी फोर और एल्यूमिनियम का थर्टीन इंटू टू ट्वेंटी सिक्स और उसी के आसपास ट्वेंटी सेवन जो कि एल्यूमिनियम का एटॉमिक मास होता है। देखिए कोई थंब रूल नहीं है कि हमेशा ये डबल होगा, पर आपको याद करने में आसानी हो इसलिए आप ऐसे सोच सकते हैं और ऐसे समझ सकते हैं। इसी तरह कुछ और एलिमेंट्स के एटॉमिक मासेस हम देखते हैं। फॉस्फोरस का एटॉमिक मास होता है थर्टी वन यू, सल्फर का थर्टी टू यू, क्लोरीन का thirty five point five U, potassium का थर्टी नाइन यू, कैल्शियम का फोर्टी यू, आयरन का फिफ्टी सिक्स यू, कॉपर का सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव यू. अब इसका एक बार एटॉमिक नंबर भी देख लेते हैं। फॉस्फोरस का होता है पंद्रह, सल्फर का होता है सोलह, क्लोरीन का होता है सत्रह, पोटेशियम का होता है उन्नीस, कैल्शियम का होता है बीस, आयरन का होता है छब्बीस और कॉपर का होता है उनतीस। तो हम देख रहे हैं कि जो एटॉमिक मासेस हैं वो लगभग डबल के ही इक्वल हैं। फॉस्फोरस का थर्टी वन, सल्फर का थर्टी टू, क्लोरीन का देखिए आप लोग याद कर लीजिएगा क्योंकि क्लोरीन का बहुत जगह यूज होता है। सबसे कॉमन एग्जाम्पल तो हमारा कॉमन सॉल्ट ही है NaCl। तो अगर कोई पूछे NaCl का मास क्या होता है तो वो हो जाएगा 23 जो कि सोडियम का मास है और 35.5 जो क्लोरीन का मास है, और इसको ऐड करने पर 58.5 हमारा NaCl का मास हो जाता है। पर ये तो हमारा कंपाउंड के मास में आ गया, इसको हम आगे समझेंगे। अभी के लिए आप इन सब यूनिट्स को याद करने की कोशिश करिए। देखिए, ध्यान देने वाली बात यहाँ ये है कि ये यूनिट्स हो सकता है आपको एग्जाम में दिए गए हों, पर अगर आप याद कर लेंगे तो आप और बच्चों से इस कंपटीशन में एक कदम आगे निकल जाएंगे। क्योंकि देखिए, कंपटीशन में तो हो सकता है ये गिवन ही हो, पर अगर आपको याद होगा तो ये जो है डिफरेंस क्रिएट करेगा, ये जो है अंतर पैदा करेगा, यही चीज़ आपको और लोगों से आगे रखेगा, आगे निकालेगा और इस कंपटीशन में, इस एग्ज़ाम में आपको एक सीट गारंटी कर देगा। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप ये सारे atomic masses at least atomic number 30 तक के अच्छे से याद कर लीजिए। तो यहाँ तक हमने समझा कि एटॉमिक मास क्या होता है। अब हम समझेंगे कि मॉलिक्यूलर मास क्या होता है, यानी एक मॉलिक्यूल का मास होता क्या है। तो just as an atom has atomic mass, in the same way a molecule has molecular mass. तो ये स्टेटमेंट हमें ये बता रहा है कि जैसे एक एटम का होता है एटॉमिक मास, इसी तरीके से एक मॉलिक्यूल का जो है मॉलिक्यूलर मास होता है, जैसा हमने अभी NaCl का एग्जांपल पिछले स्लाइड में देखा था। The molecular mass is equal to sum of the atomic masses of the atoms present in one molecule of a substance. ये स्टेट, ये स्टेटमेंट हमें ऐसे समझा रहा है कि जो मॉलिक्यूलर मास होता है किसी भी मॉलिक्यूल का, वो उसमें प्रेजेंट होने वाले इंडिविजुअल Atoms के मासेस का सम होता है। यानी कि अगर हमें कोई मॉलिक्यूल दिया है और उसका मॉलिक्यूलर मास पता करना है तो हम उसमें प्रेजेंट Atoms के मासेस को जोड़ देंगे तो हमें उसका मॉलिक्यूलर मास पता चल जाएगा। तो चलिए हम इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। For example, one molecule of H2O contains, contains two atoms of hydrogen and one atom of oxygen. So the molecular mass of water will be equal to sum of masses of two hydrogen and one oxygen. इसका मतलब H2O को हम लिखते हैं H2O, इसमें दो हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है और एक ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है। तो अगर हमें H2O का मॉलिक्यूलर मास पता करना है तो हम हाइड्रोजन का mass multiply by 2 plus oxygen का मास ऐड कर देंगे तो हमें H2O का मॉलिक्यूलर मास मिल जाएगा। तो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूलर मास होता है 1 और ऑक्सीजन का होता है 16, तो यहाँ से आ जाएगा 18 U। यूनिट्स पे भी आप ध्यान दीजिएगा, U मतलब एटॉमिक मास यूनिट या फिर मॉलिक्यूलर मास यूनिट। तो H2O का जो मास होता है वो होता है 18 U। चलिए एक और एग्जांपल से समझते हैं कि मॉलिक्यूलर मास कैसे निकालते हैं।
तो चलिए नेक्स्ट एग्जांपल समझते हैं कि मॉलिक्यूलर मास कैसे निकालते हैं। ये जो आप साइड में देख रहे हैं ये एक सल्फ्यूरिक एसिड की बॉटल है और जो सल्फ्यूरिक एसिड है उसका फॉर्मूला होता है H two S O four. तो अगर हमसे कभी पूछ ले एग्जाम में कि सल्फ्यूरिक एसिड का मास कितना होता है या फिर मॉलिक्यूलर मास कितना होता है, तो उसको निकालने के लिए हम इसमें प्रेजेंट Atoms का सम ले लेंगे। यहाँ पर हाइड्रोजन दो है तो two into mass of hydrogen plus sulphur एक है तो एक बार सल्फर प्लस चार ऑक्सीजन है तो four into mass of oxygen, जो कि आ जाएगा टू इंटू हाइड्रोजन का मास होता है वन प्लस सल्फर का मास होता है thirty two plus four into oxygen का मास होता है सिक्सटीन, जो कि ऐड करने पर आ जाएगा, जो कि जोड़ने पर आ जाता है नाइन्टी एट यू या फिर नाइन्टी एट amu. तो चलिए कुछ और क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस करते हैं और जो मॉलिक्यूलर मासेस हमारा टॉपिक है इस पे पकड़ और मजबूत बनाते हैं। अगला एग्जाम्पल है N H three. N H three यानी कि अमोनिया। अब अमोनिया का मास निकालने के लिए mass of nitrogen plus three times of mass of hydrogen. अब मैंने यहाँ साइड में टेबल दे दी है ताकि अगर आपको याद ना हो आप यहाँ से देख के प्रैक्टिस कर लीजिए। अच्छा, आप इसको मेरे साथ साथ कॉपी पे लिखते हुए चलिएगा तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा और तभी आपको अच्छे से याद भी होगा, क्योंकि देखिए प्रैक्टिस इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट. अगर आपको आता है तभी आप इसको एक बार ज़रूर करिए। हो सकता है क्योंकि कई बार हमें लगता है कि हमें सब कुछ आता है पर वहाँ हम ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं और वो ओवर कॉन्फिडेंट जो है हमें खा जाता है, और ओवर कॉन्फिडेंस एग्ज़ाम के लिए, एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए सबसे ज़्यादा हानिकारक है। बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है उससे। तो देखिए समझते हैं एन एच थ्री पर। तो नाइट्रोजन का मास होता है fourteen plus three times of hydrogen का मास होता है वन, तो यहाँ से आ गया फोर्टीन प्लस थ्री सेवनटीन यू। तो जो एन एच थ्री है उसका मास होता है सेवनटीन एटॉमिक मास यूनिट। अगला एग्जाम्पल है सी ओ टू। सी ओ टू का मास निकालने के लिए mass of carbon plus two times of mass of oxygen करेंगे। अब कार्बन का मास होता है ट्वेल्व और टू टाइम्स ऑफ ऑक्सीजन का मास होता है सिक्सटीन, तो यहाँ से आ जाएगा ट्वेल्व प्लस थर्टी टू जो कि हो जाएगा फोर्टी फोर यू. अगला एग्जाम्पल है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जो है हमारा डायटोमिक एटम होता है और उसे ओ टू जैसे लिखते हैं। तो जो ओ टू है उसका मास निकालने के लिए two times of mass of oxygen यानी कि टू इंटू सिक्सटीन जो हो जाएगा थर्टी टू यू.
सिमिलरली ये है H N O three. H N O three का मतलब होता है नाइट्रिक एसिड। जैसे हमने सल्फ्यूरिक एसिड देखा, वैसे ये भी एक एसिड होता है। इसका नाम है नाइट्रिक एसिड। तो नाइट्रिक एसिड का मॉलिक्यूलर मास निकालने के लिए mass of hydrogen plus mass of nitrogen plus three times of mass of oxygen. Hydrogen का मास होता है वन, नाइट्रोजन का fourteen plus three times of oxygen का मास होता है सिक्सटीन, जो कि जोड़ने पर आ जाएगा one plus fourteen plus forty eight, जो कि आ जाएगा, जो कि जोड़ने पर आ जाएगा सिक्सटी थ्री यू. यानी कि जो नाइट्रिक एसिड है उसका मॉलिक्यूलर मास सिक्सटी थ्री यू होता है। तो दोस्तों अब हम सी एल टू यानी कि क्लोरीन का मास कैलकुलेट करते हैं। तो सी एल टू में हम देख रहे हैं दो क्लोरीन एटम्स है, तो two multiply by mass of chlorine atoms, जो कि हो जाएगा टू मल्टीप्लाई बाई क्लोरीन का, देखिए मैंने यहाँ साइड में मेंशन कर दिया है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। आप इसको अभी से ही याद कर लीजिए, एग्जाम में वैसे दिया रहता है पर फिर भी याद कर लेंगे तो आप ही का फायदा है। Two into thirty five point five which is equal to seventy one U. इसी तरह ये लिखा है C two H five O H, इसे हम कहते हैं इथाइल अल्कोहल। इसको कैलकुलेट करने के लिए two multiply by C plus पाँच हाइड्रोजन है तो फाइव इंटू एच और एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन। अब दो कार्बन हो जाएगा, टू इंटू कार्बन का होता है twelve plus five into hydrogen का होता है वन प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का होता है सिक्सटीन और हाइड्रोजन का होता है वन, जो कि जोड़ने पर आ जाएगा, जो कि आ जाएगा फोर्टी सिक्स। इसी तरह ये लिखा हुआ है C H three C O O H, इसका मतलब होता है एसिटिक एसिड, जिसे कि हम विनेगर भी कहते हैं कॉमन लैंग्वेज में। इसका फॉर्मूला निकालने के लिए देखिए आप ऐसे जोड़िए, यहाँ पर एक कार्बन, यहाँ पर एक कार्बन, तो मतलब टोटल दो कार्बन। फिर देखते हैं हाइड्रोजन, यहाँ तीन हाइड्रोजन, यहाँ एक हाइड्रोजन, तो टोटल चार हाइड्रोजन, बचा दो ऑक्सीजन, तो टू ओ। इसका करने के लिए टू इंटू कार्बन होता है twelve plus four into hydrogen होता है one plus two into oxygen होता है सिक्सटीन, जो कि आ जाएगा सिक्सटी यू. इसी तरह एक और एग्जाम्पल समझते हैं। इस क्वेश्चन को आप कर लेंगे तो आपको मॉलिक्यूलर मास निकालने का जो कॉन्सेप्ट है और जो कॉन्फिडेंस है वो दोनों एकदम ऊपर हो जाएगा, एकदम स्ट्रांग हो जाएगा। ये है C six H twelve O six यानी कि ग्लूकोज। ग्लूकोज में क्या है, सिक्स कार्बन है प्लस बारह हाइड्रोजन है और छः ऑक्सीजन है।
यानी कि सिक्स इंटू कार्बन होता है twelve plus twelve into hydrogen होता है वन प्लस सिक्स इंटू ऑक्सीजन होता है सिक्सटीन, जो कि आ जाएगा वन एटी यू। यानी कि जो मॉलिक्यूलर मास है ग्लूकोज का वो आ जाएगा वन एटी यू। तो दोस्तों ये था वीडियो एटॉमिक मासेस और मॉलिक्यूलर मासेस में। आई होप आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा।